आम की फसल को बढ़ावा देने और किसानों की आय में वृद्धि के लिए सुलतानगंज प्रखंड के महेशी में 50 हेक्टेयर में बनेगा आम क्लस्टर। क्लस्टर को बाजार से जोड़ने के साथ साथ फूड प्रोसेसिंग यूनिट भी लगेगी। जर्दालू और लंगड़ा यानी मालदह आम का काउंटर दिल्ली के बिहार भवन में खुलेगा। बिहार राज्य उद्यानिक उत्पाद विकास कार्यक्रम के तहत क्लस्टर बनाया जा रहा है। विभाग के निर्देश पर उद्यान विभाग द्वारा पीरपैंती, कहलगांव और सुल्तानगंज स्थित आम बगीचा का सर्वे किया गया था। बाद में पटना से आई टीम ने तीनों प्रखंडों के आम बगीचा का निरीक्षण किया। निरीक्षण में तीनों प्रखंडों के बगीचा क्लस्टर के लिए उपयुक्त पाया गया, लेकिन जर्दालु आम के महत्व को देखते हुए टीम ने महेशी को प्रथम प्राथमिकता दी। आपको बता दें कि यहाँ का जर्दालु आम सौगात के रूप में हर वर्ष राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्रियों के साथ साथ देश के विशिष्ट लोगों को भेजी जाती है। क्लस्टर में विशेष सुविधाएं होंगी, जिसका लाभ किसानों को मिलेगा। क्लस्टर के माध्यम से आम की फसल की ब्रांडिंग कराई जाएगी। किसानों को फसल की अधिक कीमत मिले, इसके लिए क्लस्टर को बाजार से लिंक किया जाएगा। क्लस्टर में एक पैक हाउस बनाया जाएगा, जहां उत्पाद को एकत्रित, सफाई, ग्रेडिंग, छटाई, पैकेजिंग, प्रोसेसिंग, मूल्य संवर्धन आदि सुविधाएं उपलब्ध होगी। आम को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए पाँच एमटी का एक सोलर आधारित कोल्ड स्टोरेज बनाया जाएगा। बाजार की मांग के अनुसार किसान क्लस्टर के माध्यम से juice, pulp, jam, jelly, sauce, flakes, powder आदि तैयार कर सकते हैं। क्लस्टर में न्यूनतम 60 और अधिकतम 100 किसानों को शामिल किया जाएगा। महेशी में 100 किसानों की सूची तैयार कर ली गई है। दिल्ली स्थित बिहार भवन में भागलपुरी आम का काउंटर खोलने की योजना है। इसके अलावा सुधा डेयरी के काउंटर पर भी आम बेचने की व्यवस्था की जा रही है। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। यदि आपने इस चैनल को Subscribe कर रखा है तो बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके।